दोस्तों, महेंद्र सिंह dhoni ने अपनी कप्तानी में टीम इंडिया को जिन ऊंचाइयों पर पहुंचाया, आज उसे बताने की जरूरत नहीं है। dhoni ने अब तक के करियर में न जाने कितनी बार भारत का नाम रोशन किया। उन्होंने कई बार ये साबित कर दिखाया कि वो वाकई में क्रिकेट की दुनिया के गेम चेंजर हैं। बात चाहे रन बनाने की हो या विकेट कीपिंग की या फिर कप्तानी की, dhoni ने हर प्रारूप में हर किरदार को इतनी ईमानदारी से निभाया कि शायद ही कोई और क्रिकेटर ऐसा करने की अक्षमता रखता हो। कैप्टन कूल के नाम से मशहूर dhoni ने हमेशा खुद के बारे में बाद में और टीम के बारे में पहले सोचा। dhoni की इसी सोच का नतीजा है कि आज भारतीय क्रिकेट टीम दुनिया की सबसे बेहतरीन क्रिकेट टीमों में से एक है। वैसे तो माही ने क्रिकेट के मैदान पर इतनी बार कमाल कर दिखाया है कि उसे एक साथ लिख पाना किसी के लिए भी मुमकिन नहीं होगा, मगर आज की इस खास पेशकश में हम आपको dhoni के द्वारा किए गए ऐसे कारनामे के बारे में बताने वाले हैं जब फैंस के दिलों में उनके लिए प्यार और सम्मान पहले से भी और ज्यादा बढ़ गया था। दरअसल श्रीलंका के साथ हुए एक मैच में कैप्टन कूल ने कुछ ऐसा कर दिखाया था जिसकी उम्मीद किसी को भी नहीं थी। ये बात है साल 2013 की, जब सेलेकॉन मोबाइल कप का फाइनल मैच चल रहा था और भारत और श्रीलंका की टीमें एक दूसरे के खिलाफ खेल रही थी। ये एक त्रिकोणीय सीरीज थी। भारत ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करने का फैसला किया था। श्रीलंका ने पहले बल्लेबाजी की और भारत के सामने जीत के लिए 202 रनों का लक्ष्य रखा। रोहित शर्मा और शिखर धवन ने टीम इंडिया के लिए काफी अच्छी शुरुआत की थी, मगर बात कुछ ज्यादा जम नहीं पाई। रोहित अट्ठावन रन बनाकर आउट हो गए। भारत का मध्यक्रम बिखर गया और जीत का सारा भार dhoni के कंधों पर आ गया। माही सूझबूझ से खेलते खेलते मैच को आखिरी ओवर तक खींच ले गए। dhoni के साथ ईशांत शर्मा खेल रहे थे और श्रीलंका की तरफ से सामिंदा इरंगा गेंदबाजी कर रहे थे। टेंशन के इस माहौल में हर किसी की नजरें dhoni पर टिकी थी। dhoni से ओवर की पहली गेंद मिस हो गई और अब भारत को जीत के लिए पांच गेंदों में पंद्रह रनों की जरूरत थी। मैच में जीत का पूरा दबाव dhoni पर था, मगर हमेशा की तरह दबाव को उन्होंने खुद पर हावी नहीं होने दिया। माही ने ओवर की दूसरी गेंद पर जबरदस्त छक्का लगाया। इसके बाद तीसरी गेंद पर चौका जड़ दिया और अगली बॉल पर छक्का मारकर टीम को एक विकेट से जीत दिला दी। आखिरी ओवर से पहले ऐसा लग रहा था कि अब ये मैच भारत के हाथों से निकल चुका है, लेकिन dhoni ने अनहोनी को होनी में बदल डाला और वो कर दिखाया जिसकी किसी को उम्मीद नहीं थी।